मिशन प्रेरणा उत्तर प्रदेश प्रेरक प्रदेश। नमस्कार साथियों, आज की वीडियो मिशन प्रेरणा उत्तर प्रदेश और इसके लक्ष्यों से संबंधित है। इसमें हम मिशन प्रेरणा के लक्ष्य क्या हैं, इनको सरल तरीके और ट्रिक के साथ समझेंगे। उत्तर प्रदेश में मिशन प्रेरणा के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए 2 सितंबर 2019 को शासनादेश निर्गत किया गया। इसके पश्चात शिक्षक दिवस की पूर्व संध्या पर माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा मिशन प्रेरणा एवं प्रेरणा तकनीकी फ्रेमवर्क का उद्घाटन किया गया। साथियों, मिशन प्रेरणा का स्लोगन है उत्तर प्रदेश प्रेरक प्रदेश, अर्थात मिशन प्रेरणा के अंतर्गत शिक्षा के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश को प्रेरक प्रदेश बनाने के उद्देश्य से बेसिक शिक्षा विभाग के प्राथमिक स्तर के विद्यालयों के लिए
हिंदी और गणित विषय के लिए प्रेरणा लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं और इन लक्ष्यों को प्राप्त करने की समय सीमा मार्च 2022 तय की गई है।
अर्थात बेसिक शिक्षा विभाग के विद्यालयों की शिक्षा व्यवस्था की आगामी रूपरेखा इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के उद्देश्य को लेकर बनाई जा रही है। इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए हमें प्रेरणा लक्ष्यों की जानकारी होना अत्यंत आवश्यक है।
इस वीडियो में हम प्रेरणा लक्ष्य क्या हैं, इनको कैसे याद रख सकते हैं, इस बारे में सरल तरीके और ट्रिक के साथ चर्चा करेंगे।
प्रेरणा लक्ष्य भाषा प्राथमिक स्तर कक्षा एक के लिए निर्धारित सूची में से पाँच शब्द सही से पहचान लेते हैं। कक्षा दो के लिए अनुच्छेद को बीस शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से पढ़ लेते हैं। कक्षा तीन के लिए अनुच्छेद को तीस शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से पढ़ लेते हैं। कक्षा चार के लिए छोटे अनुच्छेद को पढ़कर पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर लेते हैं। कक्षा पाँच के लिए बड़े अनुच्छेद को पढ़कर पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर लेते हैं। अभी हमने प्रेरणा लक्ष्य भाषा प्राथमिक स्तर को देखा। अब हम बात करते हैं इन लक्ष्यों को कैसे याद रख सकते हैं। इसके लिए आपको प्रत्येक कक्षा के सापेक्ष कुछ अंकों और शब्दों को याद रखना होगा।
कक्षा एक के सापेक्ष याद रखना है
पाँच और शब्द। कक्षा दो के सापेक्ष याद रखना है बीस और अनुच्छेद। कक्षा तीन के सापेक्ष याद रखना है तीस और अनुच्छेद। कक्षा चार के सापेक्ष याद रखना है पिचहत्तर और छोटा अनुच्छेद। कक्षा पाँच के सापेक्ष याद रखना है पिचहत्तर और बड़ा अनुच्छेद।
इस तरह हम आसानी से बता सकते हैं कि भाषा के प्रेरणा लक्ष्य कक्षा एक के लिए बच्चे को निर्धारित सूची से पाँच शब्द पहचानने हैं। कक्षा दो के लिए अनुच्छेद को बीस शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से पढ़ना है। कक्षा तीन के लिए अनुच्छेद को तीस शब्द प्रति मिनट के प्रवाह से पढ़ना है। कक्षा चार के लिए छोटे अनुच्छेद को पढ़कर पिचहत्तर प्रतिशत सवालों को सही हल करना है। कक्षा पाँच के लिए बड़े अनुच्छेद को पढ़कर पिचहत्तर प्रतिशत सवालों को सही हल करना है। प्रेरणा लक्ष्य गणित प्राथमिक स्तर कक्षा एक के लिए निर्धारित सूची में से पाँच संख्याएँ सही से पहचान लेते हैं। कक्षा दो के लिए जोड़ व घटाना एक अंकीय के पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर पाते हैं। कक्षा तीन के लिए जोड़ एवं घटाना हासिल के साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर पाते हैं। कक्षा चार के लिए गुणा के पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर पाते हैं। कक्षा पाँच के लिए भाग के पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल कर पाते हैं। अभी हमने प्रेरणा लक्ष्य गणित प्राथमिक स्तर को देखा। अब हम बात करते हैं इन लक्ष्यों को कैसे याद रख सकते हैं। इसके लिए आपको प्रत्येक कक्षा के सापेक्ष कुछ अंकों और शब्दों को याद रखना होगा। कक्षा एक के सापेक्ष याद रखना है पाँच और संख्याएँ। कक्षा दो के सापेक्ष याद रखना है पिचहत्तर और जोड़ घटाना एक अंकी। कक्षा तीन के सापेक्ष याद रखना है पिचहत्तर जोड़ घटाना हासिल के साथ। कक्षा चार के साथ याद रखना है पिचहत्तर और गुणा। कक्षा पाँच के साथ याद रखना है पिचहत्तर और भाग।
इस प्रकार हम आसानी से बता सकते हैं प्रेरणा लक्ष्य गणित में कक्षा एक के बच्चों को निर्धारित सूची में से पाँच संख्याएँ पहचाननी है। कक्षा दो के बच्चों को जोड़ घटाना एक अंकी के पिचहत्तर प्रतिशत सवालों को सही हल करना है। कक्षा तीन के बच्चों को जोड़ घटाना हासिल के साथ पिचहत्तर प्रतिशत सवालों को सही हल करना है।
कक्षा चार के बच्चों को गुणा के पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल करना है और कक्षा पाँच के बच्चों को भाग के पिचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों को सही हल करना है।
इस वीडियो में हमने प्रेरणा लक्ष्यों को जाना। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आगामी वीडियो में हम इन लक्ष्यों को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इससे संबंधित वीडियो प्रेषित करेंगे।